वेल्कम फ्रेंट्स, स्वागत है आप सभी का रग्री आठ बजे की मास्टर क्लास में जी हाँ मास्टर क्लास का मतलब होता है कि आपके कोई भी जाम में पूछे जाए सवाल और वो आपके यहाँ पर दिखाये जाए जाहें तो आप रेल्वे की एंटी पीसी की परिच्छा के लिए अपलाई किये हुए हैं स्वागत होते हैं जो उनसे रिलेटेड अकसर आपके हर एक इक जाम में आते हैं तो हम मांस्टर क्लास में उन्हें टोपिकों समिल करते हैं जो सब इक लिए इंपॉर्डेट होते हैं याद रखें हर दिन दात्री आठ बज़े से मांस्टर क्लास देखें सवाल क्या है और टाइप क्या होगा कुछ इस तरह के सवाल आपसे पूछी जाते हैं जो आप काफी इसमें ज़्यादा उलत जाते हैं और एक जाम में आप 20 से 30 सिकेंड करने की बजाए आप एक सवाल में 10 मिनट लगा देते हैं उसमें आपका काफी सवाल चुट जाता है तो इन ट्रिक देखिएगा छोटी सी यह विल्कुल नहीं सी यदि A, B, C, D तथा E पांच कर्मागत सम या भी सम संख्याएं दी गई हैं अकसर दिये जाता है यदि A, B, C, D तथा E कर्मागत पांच सम या भी सम संख्याएं हैं तो उनका आउसाथ A प्लस पोर अथवा E माइनस पोर होगा अब आप कहेंगी A प्लस पोर अथवा E माइनस पोर क्या होता है मैं आपको दिखाता हूँ जादेजी कुष्चत है यदि 5 कर्मागत पी सम संख्याएं A, B, C, D तथा E है और उनका आउसाथ 21 है तो E कामागत क्या होगा 5 कर्मागत संख्याएं A, B, C, D तथा E और उनका आउसाथ भी दिया 21 तो E कामागत निकालना है आप सिंपल सी बात है बोल रहा है कि A प्लस 4 आथवा E माइनस 4 होगा आप लगा दीजिए फटा फट E माइनस 4 क्योंकि हमें E कमान भी निकालना है तो यह हो गया E माइनस 4 ट्रिक हो गई और 21 दिया है टोटल क्योंकि कह रहा है उनका आउसाथ क्या है एकाइस है एकाइस दिया ना यह देखिए दिया है तो बराबर हमने एकाइस कर दिया यहां से E बराबर 21 धन उदरी जाएगा तो चार धन हो जाएगा और E बराबर आ गया 25 इस तरह से आप से जल्वी से छाप लेजिए हो गया और फिर हम लोग आगे चलते हैं है ना कितना मस्त सवाल है ना एक सवाल और इसी पर बता दीजिए सेम तुसे फिर हम लोग आगे चलते हैं यह दि इनका आउसत मैं 28 कर देता हूं 21 के जगह पर 28 हो गया अब आप लोग बताईए इसका उतर कि इतना आएगा जल्दी से सभी लोग बताईए जो कि पहला अब आपका हो ज हो जाएगा 35 तीसरा अप्शन हो जाएगा 28 और जौथा अप्शन जो है ना उका हो जाएगा देहां दीजिएगा 32 जल्दी से बताईए सवाल नंबर दो में कौन सा सही होगा फटा फट कोशिस करें कौन सा आएगा दूसरे में क्या सही होगा हो गया ना सभी के कमेंट्स इसमें 32 होगा 32 कैसे होगा आप लोग जानते हैं ज्यादा बना आदने की ज़रूरत नहीं है ना नोट कर लिजिए सिकंड टाइप का सवाल देखिए जो कि आपके अक्सर परिक्षाओं में पूछा जाता है और यह क्या कहता है गवर घरिएगा देखिए अगर आपको क्वाल्टी नहीं बेटर आ रहा ही तो जल्दी से सेटिंग से चेंज कर लिए कि बिल्कुल फुल एच्टी क्वाल्टी हो जाए बेक्तियों की संक्ययन है उनकी आूसत आयू में एक्स वर्ष कि निद्स हो जाए जिससे आयू वाई वर्ष है कि अफ्थान पर एक नये बेक्ति को लाया जाए तो उस नये बेक्ति की आयू कितना होगी पतलब y पलस nx या y माइनस nx होगी समझ गए न नए बेक्ति को यहाँ पर और लिख लिजिए चाहे तो नए बेक्ति को लाया जाए ठीक है नए बेक्ति को लाया जाए तो नए बेक्ति की आयू नए बेक्ति की आयू बराबर क्या होगा y plus nx या y minus nx इसको याद रखिएगा नोट कर लीजी ये ट्रिक है यदि इस तरह से कई सवाल दिया जाता है कि आपको दे दिया जाएमान लेते हैं एक एक्जामपल दिया गया है आठ वेक्तियों के आउसत आयू में तीन वर्सी की बृत्धी हो जाती है यदि उनमें से एक पच्पन वर्सी के वेक्ति के आउसतान पर एक दूसरा वेक्तिया जाता है तो फिर आउसत आयू क्या होगी यनि कि उस वेक्ति की आउसत आयू क्या होगी आपको ऐसे ही बताना है सवाल देखिए आपके सामने आρά चल्दी से पर देखिए अगला सवाल मतलब टाइट तो आपने देख लिया अब देखे इसमें एक्जामपल कैसे होगा कुश्चन है आठ विक्तियों के आउसत आयू में दो वर्सिक की ब्रिद्धी हो जाती है मतलब विक्तियों की संक्या टोटल कितनी है हाट है उनके आउसत आयू में मतलब किसी के परिसनल एक लोग की बात नहीं हो रही सबी के आउसत आयू में एनि के एवरेंज आयू में दो वर्स की ब्रिद्धी होती है इसके बाद क्या होता है या दिनमें से पचपन वर्स के एक बेक्ति के jurisdiction पर एक new बेक्ति को मतलब ले आया जा या फिर कोई एक नया बेक्ति आ जाए तो फिर नय बेक्ति की आउसताङू क्या होगी मतलब जो 8 बेक्ति है उनमें से किसी की आउये नहीं मालू की कितना है लेकिन एक बेक्ति के बारे में बात की जा रही कि एक बेक्ति पचपन वर्सका है उसकी जगा पर कोई एक नया बेक्ति आ जाता है तो नया बेक्ति किया उसा दाल क्या होगी इस तरह के सवाल आते हैं अगर इसको आप basic में करते हैं तो कफी यह दिक्कत करते हैं इसे आप अगर trick में लगाएंगे तो बहुत ही आसान होगा और छोटा सा होगा trick आप लोग इसको लिख लीजिए y plus यह ने x बस इतना छोटा फ़ट trick है इसी में आपको command रख देना है आपका उत्तर आ जाएगा जहां पर y command क्या होगा उस बेक्ति का आयू जितना मतलब जिसको हटाया गया पचपन वर्स का बेक्ति था तो यह पचपन हो जाएगा plus yen yen मतलब total number आप people लेनी की total कितने बेक्ति थे 8 थे x का मतलब वो वर्स होगा जितने वर्स की ब्रिद्धी होती है कमी होती है तो यह हो जाएगा यहाँ पर 2 इस तरह से आप इसे जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा 16 और यह 6, 5, 11 5, 1, 6, 1, 7 यानि की 71 वर्स वो इस बेक्ति की आउसाद आयू कितनी थी 71 वर्स हो गई जो नया वेक्ति आया इसी पर अधारित एक सवाल आप लोग खुद से करेंगे और उसका अंसर कमेंट करेंगे ध्यान दिजिएगा आप लोग जल्दी से फटा-फट बताएं दूसरा सवाल आदा मिनट के अंदर बताईएगा ये इस टाइप का पहला सवाल था इसी टाइप का दूसरा सवाल अगर 8 वेक्ति की जगा हम 10 वेक्ति कर दे तो उत्तर में बिल्कुल थोड़ा सा फरक पड़ेगा आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताईए फिर इसका अंसर कितना आएगा आप्शन पहला आपके सामने है 72 वर्स, 73 वर्स, 75 वर्स या 74 वर्स जल्दी से बताईए क्या इसमें 65 वर्स आएगा कैसे आठ की जगा पे जब ये 10 हो जाएगा देखिया अभी 65 नहीं होगा तो आप लोग जल्दी से कमेंट करें कितना आएगा इसी में से कोई एका उप्शन सही है 65 नहीं होगा देखिये अब इसमें सिंपल सा है आपको यनका मान 10 रख देना है हाट की जगा पर तब ये हो जाएगा 20 जहां आप 16 जोड़ते थे वहाँ आप जोड़ेंगे 20 और 55 में 20 जोड़ेंगे तो सिंपल सा है कि 75 वर्स आएगा 75 वर्स ये दो तीन कोईशन हो गए एक टाइप के इसमें आप लोगों को इतना अभ्यास कर लेना है कि कोई भी कोईशन गड़बर ना हो मतलब कि गलत ना हो अगर इसी में हम बदल दे थोड़ा सा और इसी टाइप में तीसरा नंबर सवाल कर दे और जो 55 वर्स का बेक्ति था उसे 75 वर्स का बना देते हैं आप देखिए इसका अंसर कितना आएगा आप लोग जल्दी से सभी लोग फटा फट कमेंट करके बताएं इसी सवाल में तीसरा टाइप का ये बन गया मतलब थोड़ा सांतर हो गया तो अब आप लोग बताएं कितना आएगा 90, 96, 93 या 95 ये question number 3 हो गया इसी टाइप में ये नहीं जरूरी की परिच्छा में आप से ऐसे से पूछ लिया जाएगा किसी भी टाइप का आ सकता है कोई भी number आ सकता है अगर पृद्धी की जगा पर कमी बोला जाएगा आग में दो वर्ष की कमी हो गई तो आप यहाँ minus लगाएंगे ट्रिक वही लगाएंगे तो ये कितना हो जाएगा वाई कमान जितना वर्ष का उबेक्ती है 85 वर्ष यह मतलब total number of people यह मतलब कितना वर्ष की बात हो रही है आप जोड़ देंगे 75 में जब 20 तो यह हो जाएगा न 25 अगर आप इस तरह की ट्रिक लगाएंगे तो चाहे टेट, सीट, रर्रब, एंटी, पीसी, एससी कोई भी एक्जाम हो आप इन सवालों को 10 से 15 सिकंड में कर लेंगी लेकिन हाँ ट्रिक मालूम होना चाहिए कि इस ट्रिक के सवाल में यह ट्रिक लगेगा आपको यहाँ 3 लेटर यूज़ करना है बस अगर इसे आप बेसिक में करेंगे तो यह 5 मिनट, 10 मिनट में हो जाएगा ठीक है इसमें एक माइनस वाला भी कर लिजिए इसमें आप लोग एक माइनस वाला कर लिजिए अगर इसे आप देखेंगे तो यह अलग ताइप का होगा अलग ताइप का क्या होगा देखिए अभी हमने आपको बताया कि दो ट्रिक इसमें होगी आपके लिए दो ट्रिक में से एक ये होगी y प्लस यान अक्स और एक होगी y माइनस यान अक्स अगर यहां पर आप से बोला जाए कि दो वर्स की पृध्धी हो जाती है तो आप प्लस वाली ट्रिक यूच करेंगे अगर यहां बोला जाए कमी हो जाती है तो माइनस की ड्रे की उच करेंगे अब यहां पर प्रिधी की जगा पर आप लिख लिजिए दो वर्स की कमी हो जाती है अब देखे सवाल वही है लेकि उत्तर बदल जाएगा आप लोग आप जल्दी से बताएं फटाफट इसका अंसर कितना आएगा पहला अपसन है पचास वर्स पैतालिस वर्स फजपन वर्स या नौन आप दीज यह इस टाइब का आपका चाओथा है पाचवा सवाल जो भी नंबर है डाल लिजी अपने हिसाब से देखे यह कमी वाला सवाल है इसलिए हमें क्विश्चन हल कर देते हैं अगर यहाँ पर कमी की बात होगी तो आप यह ट्रीके उच करेंगे सारे मान वैसे रखेंगे सेम टू सेम जो भी आपने रखा था वैसे ही रखेंगे तो यह 75 माइनस 20 इकोल आएगा 55 वर्स नोट कर लिजीए 10 वर्स का जो बेक्तिता चलिए इसको ऐसे रहने देते हैं 15 वर्स भी ऐसे रहने देते हैं 2 वर्स की जो कमी होती न इसको आप लोग कर लिजीए कि 5 वर्स की कमी हो जाती है अब देखिए आप लोग बहुत ही आसानी से बता ले जाएंगे option इन में से बदल जाएंगे और इन option में से आपको बताना है 15 वर्स 18 वर्स 25 वर्स 35 वर्स या फिर none of these अब बताईए 5 वर्स हो गया जहां पर 2 वर्स था बाकी सब कुछ वही का वही है कितना आएगा सभी लोग जल्दी जल्दी से कमेंट करें फटा फट कितना आएगा कोचिस करेंगे आया या ना आय ट्राई करिए 35 वर्स आएगा क्योंकि ये ट्रिंग लगेगा Y माइनस N X Y का बेलु है 75 माइनस 10 गुड़ा X कमान 5 75 माइनस 50 इक्वल 25 वर्स यानि कि जब 10 वेक्तियों के आउसातायू में 5 वर्स की कमी हो जाती है यदि उनमें से 75 वर्स के एक बेक्ति के अस्थान पर एक नए बेक्ति को लाय जाता है या फिर आ जाता है तो नए बेक्ति की आउसातायू कितनी होगी 25 वर्स होगी नोट कर लीजिए जल्दी से हो गया या फिर स्क्रीन साट ले लीजिए या वीडियो को रोड करके लिख लीजिए उसी पर चलते हैं आगे देखे बिल्कुल फूल एच्टी क्वालिटी का वीडियो है इसमें कोई भी कमी नहीं है आप लोग अपनी सेटिंग से वालिटी को चेंज कर ले अगर आप अपना कोर्स कम्पलीट करना चाहते हैं तो किरपा कलास सबस्से जॉइन करें और इस वीडियो को लाइक करें दोस्तों में भी सेयर करें जो लोग जॉइन करना चाहते हैं वो लोग ये number note कर ले इस पर join लिख करके message करेंगे और फिर आपको थोड़ा देर बात reply मिलेगा और आप अपना course पूरा कर सकते हैं चाहे तो NDPC का हो NDPC का हो, NDPC का या फिर CTAT और SSC कोई भी one day exam के लिए आपके average के question अवस्य आते हैं और हाँ, अगर आप ये course Facebook पर देख रहें तो किरपा YouTube पर PBR study को सब्सक्राइब करें, अगर YouTube पर देख रहें तो Facebook पेज को अवस्य लाइक करें Thank you, जिससे कि आपको सभी class मिल सकें ठीक है?